तो शुरू करते हैं अपनी Exercise 5.2 का क्वेश्चन नंबर है हमारा सोलवा। सोलह क्वेश्चन कह रहा है वह एपी ज्ञात कीजिए जिसका तीसरा पद सोलह और सातवां पद पांचवें पद से बारह अधिक है। ठीक है, तो भाई जो चीज़ इन्होंने दी है वही हम सबसे पहले लिखने वाले हैं। इन्होंने कहा है तीसरा पद मतलब ए थ्री जो है वो हमारा कितना है, सोलह है। साथ में इन्होंने क्या कहा है कि सातवां पद मतलब ए सेवन जो है वो हमारा पांचवें पद से बारह अधिक है। इतनी बात जो है वो इन्होंने हमको दे दी है। ठीक है, इतनी बात दे दी है। अब लगाएंगे हम अपना क्वेश्चन, कैसे करेंगे? तो ए थ्री हमारा एक फॉर्मूला होता है प्यारा वाला, वो है A N is equal to A plus N minus one into में डी। यही फॉर्मूले का यूज हम करने वाले हैं, हर पूरी एक्सरसाइज में यही लग रहा है। ठीक है, तो ए एन जो है वो हमारा यहाँ पे कितना है, A plus N minus one into D. A भी नहीं पता है, डी भी नहीं पता है, तो इस चीज़ को हम कैसे लिखेंगे, इसमें हम यही फॉर्मूले में रख देंगे ए थ्री बराबर ए प्लस एन कितना है हमारा यहाँ पे तीन है, तो तीन माइनस वन, ठीक है, क्या करेंगे तीन माइनस वन इंटू में डी लिखेंगे। ए थ्री की वैल्यू जो है वो हमें पता है सोलह है। ठीक है, ए पता नहीं है, ये हमारा घट के टू डी हुआ। अब इतना जो है वो हमको मिल गया है, ए प्लस टू डी जो है वो हमारा सोलह के बराबर है। इतनी बात जो है वो हमको पता चल गई। अब चलते हैं हम यहाँ पे। अब हमें यहाँ पे इनके मान नहीं पता है, पर हम इसको फॉर्मूले में रख सकते हैं। जैसे ए सेवन जो है उसको हमने खोला तो हमारा हुआ A plus N minus one, N हमारा यहाँ पे सेवन है। ठीक है, ए यार डिस्टर्ब करने लग, वहाँ जाओ। ठीक है, तो क्या करेंगे हम सेवन माइनस वन इंटू में डी करेंगे, बराबर भी लिख देंगे। अब यहाँ पे ए फाइव खोलेंगे तो क्या हो जाएगा, A plus N minus one, N हमारा क्या है फाइव है, ठीक है, माइनस वन कर देंगे, डी कर देंगे, फिर हम इसको हटा दे रहे हैं। ठीक है, और प्लस ट्वेल्व है वो भी हम लिख देंगे, लिख दिया हमने भाई। अब हम क्या करेंगे, ए और प्लस घट के हमारा सिक्स डी हुआ, इधर हमारा ए प्लस किया घट के हमारा फोर डी हुआ, प्लस में बारह लिखा, इधर भी ए इधर भी ए, तो ए से ए जो है वो हमने काट दिया। काट सकते हैं हम इसको।
क्या करेंगे हम, सिक्स डी लिखेंगे, फोर डी को हम इधर ले आएंगे तो माइनस में हो जाएगा, बराबर में बारह लिखा हुआ है, घट के हमारा टू डी बचेगा, बराबर में बारह, दो से काट देंगे, दो एक कम दो, दो छंग बारह, मतलब डी की वैल्यू जो है वो हमारी छः आ गई है। अब इस डी की वैल्यू जो हमारे पास आई है वो हम यहाँ पे रखने वाले हैं, तो रख देते हैं, क्या हो जाएगा a plus two into D की वैल्यू हमारी ओजो चिल्लाओ ना, ठीक है, डी की वैल्यू हमारी क्या है सिक्स बराबर में सोलह, तो ए प्लस छः दूनी बारह बराबर में सोलह, ए बराबर क्या हो जाएगा सोलह माइनस बारह, तो क्या आ जाएगा चार आ जाएगा। मतलब ए की वैल्यू जो है वो हमारी क्या आई है, चार आ गई। ए भी पता चल गया और डी भी पता चल गया। तो अब हम क्या कह सकते हैं, पेन ही हमारा गिर गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम अप हमें ए पी निकालनी है तो ए पी हम यहाँ पे निकाल देंगे। कैसे लिखेंगे, ए पी जो होता है वो हमारा सबसे पहले ए लिखा जाता है, फिर हम ए प्लस डी करते हैं, फिर ए प्लस टू डी करते हैं, ठीक है, या कह ठीक है, इस तरीके से हम करते जाते हैं। तो ये होती है हमारी ए पी। तो ए हमारा चार है, ठीक है, और चार में हम अगली जो हो, हो जाएगा, चार में हम क्या जोड़ेंगे, डी जोड़ेंगे, डी हमारा छः है, ठीक है। अगला जो होगा चार में हम दो गुणे छः करेंगे, ठीक है, इस तरीके से हमारी एपी बनेगी। तो ये हमारी क्या आ जाएगी, चार कौमा दस कौमा कितना हुआ, सोलह हुआ, ठीक है। ऐसे ही छः और जोड़ देंगे तो हमारा अगला बाईस हो जाएगा। इस तरीके से एपी जो है ये हमारी आ जाएगी, ठीक है। ये हमारी क्या आई है, एपी निकल के आ गई है, ठीक है। तो क्वेश्चन जो है वो हमारा समाप्त हो गया है, ठीक है। तो जल्दी से नोट कर लीजिए, ठीक है। तो उम्मीद है भाई क्लास जो है आपको अच्छी लगी होगी। तो भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलेंगे। साथ ही आपको बता दें हमारा ऐप जो है वो एक दो दिन में लॉन्च हो जाएगा, तो आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना और को मत देखना भूलिएगा। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।